यह जो generic medicines जो हम कहते हैं अब यह अग्रेजी का शब्द है इसको हिंदी में कैसे समझाएं मैं आपको बहुत सरल भाशे में बताता हूँ तो यह generic नाम जो दवा का जो मुल सॉल्ट है जो इसके अंदर जो दवा है उसका नाम है अब जैसे और उधारन अगर सरल करके बताएं इसको तो जैसे यह लड़की दूबली पतली से नजर आती है तो मैं अगर डॉक्टर हूँ तो मैं इसको यह कहूँ एक ग्लास दूद सुबह एक ग्लास शाम को पिया करा पर चिकिसा के व्यवसाय में दुरभाग्य से हमारे देश में ऐसा नहीं हो रहा हम यह नहीं कहते कि आप भहस का दूद लेके आईए हम कहते हैं कि वो रामों की भहस का दूद लेके आना यही ब्रैंडिंग है यह जब उसकी दुकान पे जाती है वो कहता है 500 रुपे लेटर है लेना है कि नहीं लेना तो जो 30 रुपे की चीज़े वो 500 रुपे में मिलती है तो अगर मैं डाइबीडिस की दवा ले रहा हूँ और अगर मैं ब्रैंडिट दवा लेता हूँ तो मुझे कितने की पड़ेगी जैसे एक 117 रुपे में भी है 117 रुपे में मिलती है और अगर वोई चीज हम उसके ज उनों गोलियों में कोई फरक नहीं किसी किसिल का उत्तिशत समान क्योंकि इसके उत्पादर लागात ही इतनी है उसका मैनिफेच्टरिंग, पैकेजिंग, ट्रांसपोर्ट, डिटेल मार्जिंग, जो हमारे जाते हैं उस सब मिला करके उतने की ही पड़ती है कुछ कैंसर के में आपको धरन दूँगा, उसमें एक ही दवा जो ब्लड कैंसर के काम में आती है, बजार में सवा लाक रुपे का एक पैकेट मिलता है, सवा लाक का एक पैकेट जो एक महीने चलता है, और जेनरिक में, वो ही दवा जेनरिक में अलग-लग कंपनीज जो बनाती है, एक 10,200 में बेशती है, एक 8,800 में बेशती है, और एक 6,500 में बेशती है, मतलब ये आपका ये कहना है कि आपके ये प्रयास से इतने कम में राजस्थान में पबलिक को, अवाम को ये दवाएं पहुचा रहे हैं आप इस वक्त, क्या बात है, मेरा ये सवाल है कि डॉक्टर्स जो हैं, वो हमारे परची पर जेनरिक नाम क्यों नहीं लिख ये देदे, क्यों लिखते हैं वो ब्रैंडिक जाने नहीं देंगे भार फिर, नहीं नहीं, सब जाने देंगे, जब एक नयाने मेडिकल प्रैक्टिशनर जब प्रैक्टिस शुरू करता है, तो उसके पास जो कंपनी के जो medical representatives होते हैं, sales बढ़ाने का उनका काम होता है, marketing principle किसाब, sales agent होते हैं, बिसिकली, जिरो कहते हैं कि साब हमारी जो दवा है, यही लिखना, यह बहुत बहुत बहुतर दवा है, इससे मरीज ठीक होगा, और उनको डॉक्टर्स को लिखने के लिए उनको प्रेशराइज किया जाता है, उनको टेंप्ट किया जाता है, तो यह एक इसमें बहुत बड़ा कारण है, जो दवा की कीमत को उसकी वास्तफिक कीमत से, पांच, दस गुना, बीस गुना तक बढ़ा देता है, एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि हमारे पास जब हम टेंडर करते हैं, तो बहुत सारे कंपनी वाले आते हैं, जो भारत की सबसे बहतर कंपनी आजिसके भी नाम, वो रेपूटेड कंपनी आजिनके नाम आप ले सकते हैं, वो सभी हमें वो उसको जो सता रुपे की है, उसको दो रुपे में पांच रुपे में दे रही है, तीस रुपे की दवा दो रुपे में दे रही है, इतना ज़ादा फर्क, तो कंपनी तो दे सकती है, और देना चाहती है, आपने जब ये शुरू किया तो आपको कोई resistance face करना पड़ा राजिस्थान में? देखिए जो प्रयास हम कर रहे हैं ये basically धारा के विपरित बहने का एक प्रयास है काफी threats भी है क्योंकि इसमें mafias भी है drug mafias जो operate करते हैं और हम हमेशा बात कहते हैं कि हम 100 साल से भी पुरानी शोशन की विवस्ता को बदलना चाहते हैं पर हमने हमेशा doctors को दोशी नहीं माना साथ doctors बुरे नहीं है 50-60% तो genuinely वो चाहेंगे कि गरीबों को कम कीमत पे दवा मिल जाए हो चाहेंगे और आज भी ऐसे doctors हैं जो अपने घर से samples ला करके अपने जेब से पैसे निकालके मरीज का उलाज कराते हैं ऐसे doctors आज भी हैं बिलकुल सही मैं इनको एक उधारन भी बताता हूँ कि कैसे हमारे जो काम वाली थी उसका बच्चा था चोटा incidentally हम को इस से में चुटी मनाने कोई बाहर गए जब हम लौट की आए दस बारा दिन बाद तो लक्षमी के साथ उसका चोटा जो बेटा था राजू वो भी उसके साथ आता था जब और मेरे बच्चों के साथ खेलता था तो लक्षमी अकेली है राजू नहीं आया तो हमने पूछा कि क्या हुआ तो उसने जो बात बताई कि साब वो उसको आप गए थे उल्टी दस्थ हो गया था उल्टी दस्थ की बिमारी के लिए जब दवा लेने गई तो कैमिस्ट ने उसको कहा कि इसकी तो 400 रुपे लगेंगे तो उसने का साब मैंने खूब मांगा मेरे पास 400 रुपे मुझे नहीं थे और मेरा बच्चा रात को ही उसको 10 तातरे वो खतम हो गया और मैं आपको एक कहना चाहता हूं कि वो जो दवा लिखी थी कि वास्तव कीमार डेढ़ दो रुपे ही है तो वो बच्ची की जान बच सकती थी 65 वर्ष के बाद भी अगर कोई बच्चा उल्टी दस्ते मर जाए तो मैं नहीं समझता इससे शर्मनाक बात कोई हम लोगों के लिए हो सकती है और सबस्ट बात कीसे आसानी से बदला जा सकता है हमें सबको एक समनवेत एक संगठित प्रयास करने की ज़रत है यह तो कुछ भी नहीं है कोई नई फैक्टरी खोली नहीं कोई नई दवा नहीं बनानी यह सब जो गलत चल रहा है इसको रोकना ही तो है तो दोस्तों डॉक्टर समित की बातों से हमें यह पता चला है कि दवाईयों का जो कॉस्ट होता है जो उनको बनाने का खर्च होता है वो बहुत ही कम होता है और हमें इन कम दामों में यह दवाईयां मिल सकती हैं अगर हमारी राज्य सरकार जनरिक मेडिसन की दुकाने खोले जैसे राज्यस्तान सरकार ने किया है और जिसके लिए हम उन्हें सलाम करते हैं एक बात और अगर आप एक एंजियो हैं और आप जनरिक मेडिसन की दुकान खोलना चाहते हैं तो Department of Chemicals and Fertilizers आपको 50,000 रुपे की गरांट भी देता है डॉक्टर समित आपने बहुती बहुती बहतरीन काम किया है और इस बहुती एहम मुद्दे पर रोशनी डाल कर हमारी आखें खोल दी है और हमारी दुआ यह है कि जो काम आपने राजस्थान में शुरू किया है वो हर राज्य में फेले, देश के कोने कोने में फेले बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ बाचीत करने का डॉक्टर समित